जावा क्लासिक 350 को भी कुछ टाम पहले लॉंच किया गया है, जो कि 3 क्रॉप्षन के साथ पहले लॉंच किया गया था, जहाँ पे मैरून, ओरेंज और बलेक देखने को मिल रहा था, तो blue glare के साथ आप जावाज 350 कैसी लग रही है comment box में जरूरू बताएगा बागी engine specification सारे पहले वाले हैं इसमें आपको 334 CC का single center 4 stock liquid cool electronic fuel injection engine मिल जाता है जो की 22.57 PS का पाव 28.1 NM का torsion करती है 6 speed gearbox मिल जाता है जिसके front में telescopic fork और rear में twin suck observer gas filled 5 step adjustable suspension इसमें लागा हुआ है टायर साज इसके front में आपको 18 इंच और rear में 17 इंच के टायर से मिल जाता है spoke wheel के साथ ही आती है बागी features की बात करेती है डूर चैनल EBS के साथ मिल जाती है digital unlock meter console मिल जाता है assistance sleeper class दिया गया है नए seat की रिजानिंग मिल जाती है जोग 24 मोडल में engine key switch मिल जाता है 1000 switch मिल जाता है ये सारे features हैं आपे सारे पहले जैसे हैं बाकि जो pricing है current model के अभी pricing जो चल रही है जावा 350 खा 2,14,950 यानिक 2,14,950 उपे तक है और ये जो blue color भी launch होगी जो आने वाले कुछी दिनों में आपको देखने को मिल जाएगा ये भी same pricing पे launch हो सकती है क्योंकि बाकि जो तीन क्रॉप्सन है उसका same pricing है तो इसका भी same pricing रखा जा सकता है तो अगर आप जावा classic 350 खरेदने के लिए सोच रहे होंगे तो अगर आपको ये color पसंद आ रही होगी तो उसके लिए आपको थोड़ा दिन और भी wait करना होगा अगर आप wait करना चाहते हैं तो wait कर सकते हैं लेकिन अगर आपको अभी purchase करना है तो बाकि जो तीन क्रॉप्सन है maroon, orange, black उसमें से कोई एक ले सकते हैं यहाँ पर स्पिर्छाइब उम्मीद करते हैं video informative लगी होगी उन लोग के लिए वीडियो जादा informative होगी जो जावा है 350 अभी खहे दने वाले होगे यहाँ पर स्पिर्म ख्रेइब नाए थेंकिः फ्रेंस, धेंक्स अरो वाचिंग